लोग confused होते हैं कांधार अफगानिस्तान वाले से, तो गांधार और कंधार में डिफिरेंस है, जो इंशन्ट इंडिया का गंधार है, वो है आपका रीजन, वेस्टन पंजाब, पाकिस्तान का, उसकी जो कैपिटल थी, वो थी तक्षिशिला, आज का टेक्षिला जो है, तो अजाद शत्रू एक बार खाना खा रहे होते हैं, तो बेसिकली वो भी अपने बेटे को बहुत प्यार करते हैं, तो बेटे को खाना खिला रहे होते हैं, उनके हाथ में होता है फोड़ा, वो फट जाता है, तो उसमें क्या करते हैं, उनको बड़ा गिंसी हो जाती है, त खाना वाना फैक्ट देते हैं, तो उनकी जो माँ होती है वो आजाजचत्रू पे ताना करती है, कि तुम्हारे पिताजी जो थे, उनको उनके हाथ में भी ऐसा ही सीन हुआ था, लेकिन उनको उनको घ्रिणा विना कुछ नहीं, उनको खाना खाते रहे, तो फिर इतना अजाजचत्र को लगता है कि भाई मैं बुरा कर रहा हूँ अपने पिताजी के साथ, तो जो उसमें क्या करता है, कुलाडी लेके जाता है, जो जेल से इनको रिला कर दूँगा अपने हाथों से, तो वो देखते हैं कि मेरा बिटा कुलाडी लेके आरा, तो वो को वहीं पर मर जाते हैं, हम पर्जिया के बारे में इतना इसलिए जानते हैं कि ग्रीक्स ने उनके बारे में लिखा था, साइरस दे ग्रेट के बारे में बोलते हैं कि जो फर्स्ट एक्सपेडिशन लेड़ करी थी उन्होंने, वो इतनी बुरी तरह से फेल हुई थी, कि दो या तीन लोग ही वापिस लौटे थे, मतलब उनको इंडिया में रिजिस्टिंस मिला था, कि सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल कॉलोनी या सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल रीजिन जहां से टैक्से आते हैं, वो इंडिया ही रहा हमेशा थूआउट वैसे आप देखेजिए मतलब कि पुराने समय में एग्रिकल्चरल लेंड जितने ज़्यादा होंगे, पूरा एक्स्पैंड कर दिया होता था टेरिटरी थूआउट इंडिया, इंडिया की क्या पिक्चर होती ही? एक तरह से तो था ही हाँ, क्योंकि अलग अलग लेकिन एक एक सर्टेन मोनोथिस्टिक नेचर भी था जोरेस्टिन एम्पार का, तो वो भी हमको मतलब देखना चाहिए, लेकि मतलब वही है कि कहना बहुत मुश्किल है, जिसे जब हार रहा है परस, अब पहली मीटिंग होती है लड़ाइ के बाद एलिक्जेंडर और परस में, आलिक्जेंडर परस से पूछता है कि मैं मतलब कैसे ट्रीट करूं तो परस रेपलाई करता है कि जैसे एक राजा दूसरे राजा को करना चाहिए, तो उससे बड़ा इंप्रस होता है अलिक्जेंडर जो डेली सल्तनत थी एक स्कॉलर है विलियम डिगबी नाम है साइमन डिगबी उन्होंने एक बुक लिखी है तो उस पे उनका मेजर आर्ग्यूमेंट है कि डेली सल्तनत जो थी वो उसकी military superiority का main region ये था कि इसने जो horse trade routes थे जिससे horses की supply होती थी उस पे इनकी monopoly थी तो उसके कारण क्या थे जितने घोड़े आते थे वो इनके लिए ही आते थे बाकी जो इंडियन kingdom थी ये पैदल लड़ते थे नहीं मतलब आपके पास कम जिसे जो ये विजय नगर एंपायर है उनके गोड़े आते थे वो sea route के थुरू आते थे और sea route में Marco Polo जो है जब ये आया था तो वो बताता है कि इतनी बुरी मतलब sea route के थुरू आ रहे है उस टाइम पर जो आते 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 खतम हो जाते थे फिर यहां पर क्या था कि उनकी जो diet होती थी जो traders होते थ तो इनको जो गोड़े खिला घुलाते थे घुढ़े दू साल में नरते थे और आते। और कैसा चल रहा है सब? सब अच्छा चल रहा है. PhD अच्छी चल रही है? कहां पहुंची PhD? PhD अभी मतलब primary sources अलग बलब खतम होने वाले हैं तो analysis की stage शुरू होने वाले हैं तो मतलब finally write करना शुरू करूंगा मैं एक दो महीने में आच्छा और PhD यूजूली अभी आपका तीन साल का duration रहता है, नहीं? मिनिम्म तीन साल रहता है, मैक्सिमम आप पांच तक कर सकते हैं तो अभी तुम्हारा यह target है, by the end of this year या? नहीं, next year के end तक कोशिश करूँ है submit करने के, उसमें कुछ untranslated texts हैं, Sanskrit के, तो अब उसमें अगर ज्यादा टाइम लगता है, तो फिर extend करनी पड़ सकती है, नहीं तो ओके और यह PhD आप जो कर रहे हो, तो आपकी क्या specialization है, medieval India, right? नहीं, मेरी है, आप कह सकते हो, वैसे तो ancient Indian history के unit में हो मैं और basically आप early medieval period तक जाता है मेरा early medieval period, okay early medieval, हाँ ये early medieval period में ही जो 16 महा जन्पद वाला जो एरा है, वो आप उसी में govern कर लेते हो, रही है? नहीं, आपका 16 महा जन्पद, जो 16 महा जन्पद वाला जो period है, वो है 6th century BC का तो लगभग मतलब आज से 26 साल पहले का period है ओके, तो ऐसा कह सकते हैं मैं, I'm telling you why I'm starting with this particular point, क्योंकि एक ऐसा notion है कि India Britishers के आने के बाद जो है एक पुरा union बना है, उससे पहले कोई idea of India as such नहीं था तो इस point से ही शुरू करते हैं कि अगर 16 महा जन्पद जिसे हम कह रहे हैं, कि ये अपने आप में 16 as in union territories थी, right एक तरह की union territories थी, जिनका कुछ ना कुछ connection था आपस में या कैसे ये लोग आपस में communicate करते थे क्योंकि languages सेम हुआ अगरती होंगी, right ऐसा तो नहीं है कि कहीं पे क्योंकि distance वाइस तो ऐसा कोई बहुत distance है नहीं, आज की date में क्या है, थोड़ा इसको elaborate करके आप बताओ, region क्या थे, languages क्या थी, क्या concept आवर, जादा powerful थे, किसका जादा influence था, थोड़ा उसको detail में आप बताओ, कि 16 महाजनपद थे क्या, तो सबसे पहले तो जो महाजनपद term है तो जनपद मतलब, जन वेधिक text से start होनी शुरू होगी थी, तो basically जो एक area है, जहां पर settlements की तरह आप कह सकते हो और 6th century BC 7th century BC के around हम देखते हैं कि 2700 साल, 2600 साल पहले, एक bigger settlements हो रही है callous हो रही है, तो जैसे जो आपके early buddhist texts हैं तो उसमें हमको पहली बार mention आता है, 16 महाजनपद करके और 16 महाजनपद यह basically आपके जो जितने भी लगभग सारे के सारे महाजनपद हैं, वो आपके northern इंडिया में है, एक है वो डेकन में आता है, लेकिन उसकी location पर debate है और यह जो 16 महाजनपद हैं, यह आप एक तरह से कह सकते हो कि states हैं और यह distinctly politically governed होती हैं, तो कुछ states जो हैं, वो monarchies हैं कुछ states एक तरह से republic हैं तो वहाँ पर मतलब कोई राजा नहीं है और तो ऐसे अगर आप कहरो monarchy है, तो वहाँ पर तो राजा होगा, बट अगर republic है तो republic में भी तो कोई बंदा होगा ना जो lead कर रहा होगा लोगों को या administrator होगा, वो कैसे govern होता था? वो govern होने अब उसमें क्या है कि उसमें जैसे एक महाजनपद है, वज्जी जिसे कहते हैं, बुद्धिस sources में और Sanskrit sources में कहते हैं व्रिज्जी, basically North Bengal का, North Bihar का region है, तो वहाँ basic हमारे पास कोई government structure उनका क्या था, वो हम बुद्धिस sources जो की indirect reference उनके governor governing style पे देते हैं, उन states के बारे में उसके through हम जानते हैं, तो उसमें हमको यह पता चलता है कि जैसे और खास बात यह जो republics थी, इनकी यह थी कि यहाँ पे जो ruling class थी, वो entirely क्षत्रिया nobles की थी, और क्षत्रिया family का जो male head था वो governing body में जाता था और governing body का एक elected representative होता था, जो governing body elect करती थी उसको, तो मतलब एक कोई monarch जैसे उसकी line चली आ रही है कि उसका बेटा बनेगा राजा, तो इसमें वैसा हमको देखने को नहीं मिलता तो यह था broadly governing structure as such, वैसा कोई राजा type का था नहीं, लेकिन उसमें वो भी बात आ जाती है कि अब जैसे हम eastern इंडिया के जो republics थे उनके बारे में जानते हैं, लेकिन जैसे जब आप पतंजली को पढ़ेंगे तो उसमें पता चलता है हमको कि northern इंडिया में भी republics थी, जो आज कई आपका पंजाब का इलाका है हरियाना का इलाका है, यहाँ पर भी थी republics, लेकिन यहाँ पर क्या है कि हमको इनके नाम के अलावा इनका governing style ज्यादा कुछ पता नहीं है क्योंकि sources ने mention नहीं कर रहा तो महाजनपत basically आपका अलग-अलग वहाँ पर governing styles था एक तरह से political entity थी और 16 major states थी यह northern इंडिया की, startings की शुरू होती थी आपका जो आज का western पंजाब का रीजन है पाकिस्तान में तो जो टेकसिला का इलाका है वो गंधार महाजनपत था, लोग confused होते है कांधार अफगानिस्तान वाले से तो गंधार और कंधार में difference है जो ancient इंडिया का गंधार है, वो है आपका region western पंजाब पाकिस्तान का, उसकी जो capital थी वो थी तक्षशिला, आज का तक्षशिला जो है, रावलबिंडी जो स्टेट है स्टी है, उसके बगल में तो ये गंधारी actually कंधार से नहीं है वो तक्षशिला वाले गंधार हाँ, गंधार जो था, गंधार आपका western पंजाब का region था, और उसकी capital थी तक्षशिला तो ये हो गया, फिर उसके बाद कामबोज आ जाता है, तो कामबोज की exact location पता करना क्योंकि दिक्कत है, क्योंकि early text में हमको ये पता लगता है कि जो राज़ोरी southern कश्मीर का region था, वो था जम्मू वाला जो region है, राज़ोरी पुन लेकिन अब दिक्कत क्या है कि जो later texts हैं, उसमें बताते हैं कि वो उसको, कमबोज और northern shift हो गया है, तो exact location लेकिन most probably ये कश्मीर जम्मू region था, कामबोज ये अपना एक जनपत था, गांधार एक अलग, कामबोज अलग फिर आप नीचे आ जाओ फिर जैसे जो आज का ये जहां पर हम Delhi का region है, हारियाना डेली का region था है, Kuru, Kuru जनपत था, फिर आप जैपूर की तरफ चले जाएं, तो वो मत्स था, Kuru जनपत इसको इसलिए गहते थे, क्योंकि कुरुक्षेत्र इस एरिया में हुआ था, इंदरप्रस्थ भी इस एरिया में था, हाँ, वो, बेसिकली जो जनपत थे न, उनका जो नाम था, वो जो महां के शत्रिया रूलिंग फैमिलीज थी, उन पे बेस था, most of the time. Is it safe to say कि later in the Indian historical, like, पुरा जो ये time span है, इसमें अगर हम ये भी कहें कि 5th, 6th BC तक, जो लोग कुरू जनपत में थे, क्या वो descendants थे, कौर वो या पांडवों के, is it safe to, you know, say that, या, उस period के हमको reference थो मिलते नहीं है, जिसे कुरू ने अगर अपने बारे में कुछ लिखा होगा, और जो बुद्धिस सोर्सेज भी mention, जो कुरू के बारे में mention करते हैं, उनके राजाओं के बारे में mention करते हैं, तो कोई directly mention नहीं करता है कि वो महाभारत से link था, लेकिन most probably मेरे हिसाब से कि भाई, उसी region में महाभारत जो battle थी, तो टुक प्लेस हुआ था, तो descendants क्या पता हूँ, लेकिन exactly जो history है उसमें, especially जो इस period की history है उसमें, हम 100% कुछ नहीं कह सकते, तो मेरे हिसाब से तो हुआ था, तो कुरू हो गया आपका Delhi और हर्याना का region, फिर आप East में चलेंगे, तो जो Western UP का region है, वो था पान्चाल का, पान्चाल जहां से द्रौपदी थी, पान्चाल, फिर उसके बाद और West में चलेंगे, जो आज का अवध region है, वो था कोसल का, कोसल भगवान राम थे, कोसल के, कोसल के बाद फिर काशी, काशी के बाद फिर मगद, फिर अंग, फिर उपर व्रिज्जी, फिर जैसे जो आज का बुंदेलखंड का region है, वो थावध, सकाइला का, फिर चेडी, मल, ऐसे सोला महाजन पत थे कुछ, सबसे जो सदन था वो अश्माक कहते हैं, अश्माक गुदाबरी के आसपास था, लेकिन कुछ सोर्सेस में को बताया जाता है, कि वो नौर्थ वेस्टन में था, नौर्थ वेस्टन इंडिया, बिसिकली अफगानिस्तान के पास, तो भी confusion है अश्माक के लिए के, बट, ओवरॉल कंसेंसिस क्या है, कि ये सारे जुते भी जनपत थे, वर दे लिविंग इन हामनी विद इच अदर, या टसल रहते थे, अश्माक बैटल्स होती थी, और जैसे हमको फेस दिखती है, तो एक पीरियड था, जब काशी महाजनपत जो था, वो सबसे पावर्फुल था, फिर कुछ टाइम बाद, कोसल होता है पावर्फुल, कोसल बेसिकली जो अवदगरी रीजन है, जिसकी राजधानी दो राजधानी थी, श्रावस्ति और साकेत, साकेत अयुद्ध्या का जो रीजन उसको कहते है, तो कोसल हो जाता है पावर्फुल, अभी कोई एरिया है, जिसको साकेत बोलते हैं, या आप सिर्फ दिल्ली में ही एक साकेत है, नई, अभी का तो मेरे को पता नहीं, लेकिन आपे, बेसिकली जो ये, कुछ हिस्टोरियन्स का ये कहना है, कि जो 16th century का जो पीरिए ता, जब ये sources लिखे गए हमारे, early buddhist sources, तब तक साकेत जो था as a city, डिकलाइन कर चुका था, तब जो prominent city थी, कोसल की वो थी श्रावस्ती, तो basically एक सर्यू नदी जो थी, वो दो cities को डिवाइट करती थी, उत्तर कोसल, दक्षन कोसल ऐसे था, तो इंदक्षन कोसल में आपका ये साकेत था, उत्तर में श्रावस्ती, तो एक time period के बाद, काशी की dominance को ये खतम करता है कोसल, और कोसल ने काशी पे मतलब अपना occupation हो जाती है, फिर period आता है मगद का domination का, और मगद से आप कह सकते हैं, कि एक तरह से political history के महां से शुरुवात होती है, जो एक मगद के ruler है, बिंबि सार, अशोक के फादर है, ने ने, वो बिंदु सार है, ये बिंबि सार है, तो ये जो है, इस ruler के बाद से हमको एक continuous history पढ़ने को मिल जाती है, तो कुछ मामलों में आप कह सकते हूं, कि ancient Indian की India की जो political history है, academic circles में, वो start होती है, बिंदु सार से, उससे पहले भी राजा थे, ऐसे तो हैं ने, वो पहले राजा थे, लेकिन उसके बारे में, उनके बारे में हमको बहुत ज़्यादा variety, proper written documentation, जो, का पूरा documentation है, पूरा documentation तो, as in like reliable documentation, जिसके basis पे हम लोग, एक आप dynastic chronology बना सकते हो, और ये कब से शुरू होता है, बिंदु सार का, बिंदु सार के exact, देखें, वो ancient Indian history में, exact date मिलना बहुत मुश्किल है, तो आप ये कह सकते हो, कि basically 5th century BC का, हरपन civilization है, वो भी I think, उतनी duration में कहते हैं, नहीं, academic उसमें तो, 1500 BC के around, उसमें हमको देखने को मिलता है, decline आ जा रहा है, तो लगवा हजार साल पहले, अच्छा, हजार साल का gap है, और फिर बिंदु सार से, आपका बिंदु सार के time से, हम देखते हैं, फिर उसके बाद उनका, जो बेटा आता है, अजाद शत्रू, अजाद शत्रू ने फिर कोसल पे, conquest होती है, और finally, नंदा तक, महानन्द जो चंदरगुप्त के पहले थे, चंदरगुप्त मौररे के, तो नंदो, नंदो के time तक, बेसिकली रिसोर्स, फिर डाइनेस्टिक स्ट्रूगल्स भी होते हैं, जैसे एक बहुत फेमस, वो आती है, स्टोरी की, जो मगध का रीजन है, मगध बेसिकली जो सदन बिहार का रीजन है, वो मगध का कोर था, तो मगध के बॉर्डर, नौर्धन बॉर्डर पे गंगा जिबहती है, और गंगा के जो नौर्धन बैंक है, वहाँ से शुरू होती है, टेरिट्री विज्जी की, अब एक बुद्धिस सोर्सेस में यह आता है, कि जो गंगा के बैंक पे, एक डायमंड की खान मिलती है, अब दोनों की दोनों यह जो स्टेट्स हैं, डिसाइड करती हैं, कि जितना यहां से आउटपुट हमको मिलेगा, उसका हम डिविजन कर लेंगे, तो कुछ दिनों पर, कुछ देर बाद हम मगद वाले यह कंप्लेन करते हैं, व्रिजी जो हैं, इसमें घोटाला कर रहे हैं, तो फिर से फिर लडाई शुरू हो जाती है, मगद और व्रिजी की, और वो लडाई हमको बताया जाता है, 16 साल तक चलती है, और फाइनली व्रिजी इस पे, अजाद शत्रू के पीरड में होई थी, तो ऐसे रिसोर्स को लेकर जादा तर लडाईयां होती है, फिर कुछ लडाईयां मतलब परसनल डाइनस्टिक रीजन्स के कारण होती है, जैसे इसमें बताया जाता है क्या कहते हैं, अजाद शत्रू के टाइम पर, बिंदुसार के पिता जी उनकी शादी हुगी थी, काशी कोसल के जो राजा थे उसकी बहन से, और अजाद शत्रू को बताया जाता है, उन्होंने अपने पिता जी को मार दिया था, और वो मारने के दो वर्जन साते हैं, जैन सोर्सेस में बताया जाता है कि इंडारेक्ली नहीं वा रहा था ये दोनों सोर्सेस कहते हैं कि अजाद शत्रू ने बिंदुसार को जेल में डाल दिया था उसको राजा बनने के इतनी जल्दी थी कि उसने का कि भई पिताजी तो मेरे जीते रहेंगे तो उसको जेल में डाल दो तो जैन सोर्सेस के हिसाब से अजाद शत्रू को देखते हैं कि इंटरस्टिंग स्टोरी है थोड़ा एक्स्टेंड करके बताऊंगा कि जिसे राजा को डाल रखा है इन्होंने जेल में तो अजाद शत्रू एक बार खाना खा रहे होते हैं तो बेसिकली वो भी अपने बेटे को बहुत प्यार करते हैं तो बेटे को खाना खिला रहे होते हैं उनके हाथ में होता है फोड़ा और फट जाता है तो उसमें क्या करते हैं उनको बड़ा गिंसी हो जाती है खाते रहे तो फिर इतना ओजाजाजशत्र को लगता है कि भाई मैं बुरा कर रहा है अपने पिताजी के साथ तो जो उश्में क्या करता है कि गुलाडी लेके जाता है कि भाई मैं अभी जो जेल से इनको रिया कर दूँ अपने हाथों से तो वो देखते हैं कि मेरा बिटा कुलाड़ी लेकर आ रहा है तो वो को वही पर मर जाते है तो फिर basically end में क्या होता है कि जो कोसल के राजा है उनको लगता है कि फिर end मतलब जैसे अजाद शत्रू की जब मौत होती है तो दुख में आके उनकी जो वाइफ है उनकी भी डेथ हो वो भी अपनी आत्मत्य कर लेती है तो जो कोसल के राजा होते हैं जिनकी बहन मर गई है उनकी तो उनको लगता है कि अजाद शत्रू के कारण ही मेरी बहन मरी है तो फिर वो लड़ाई शुरू कर देते हैं तो यही ऐसे कारण थे लड़ाई होने के आपस में लड़ाई वड़ाई शुरूर्स था रीजिन या अपना आप से रंजिश औगयरा के कारण ही लो आपस में और बाहर से एक्स्टरनल फोर्स का आना तो उस टाइम पे कोई स्कोप था नहीं उन चीज़ों का नहीं इस पीरिट में ही वो जक्स यह जो परिजिन इंविजिन होता है वो इस पीरिट में होता है ओके तो यह क्या टाइम पीरिएड है जहां पे जर्क्सी आना शुरू करता है यह 5th century BC का पीरिएड है जो फर्स्ट रूलर थे जिन्होंने मतलब अटेक कर रहा था हो थे Cyrus the Great कुरूश जिनको Persian sources न कहते है यह जो Persian empire है जो जर्क्सी या जो Cyrus थे शुरू होता है यह लोग कौन सा religion वर थे Zoroastrians? हाँ Zoroastrians थे ओके तो इन में क्या यह तो मुझे ऐसा लग रहा है कि Zoroastrians और जो इंडियन वेदिक सिस्टम था था है काफी जादा सिमिलारिटीज है इन में आपको या लगता है इस अपने सिमिलारिटीज थी स्टार्टिं में थी सिमिलारिटीज लेकिन 6th century तक आते हैं ते मेजर दिफरेंस आ गये थे दिफरेंस आ गये थे अपने आपको दिफरेंस के आने तक उसने अपने जोराशियन में ही काफी जादा रिफॉर्म लाए, चेंजिस लाए बिकसे वांटेटीज तो इस अपने आपको दिस्टिंक्ट दिखाना चाहते थे फॉम दे वेदिक पीपल कहना मुश्केल है क्योंकि जैसे जो इंशेंट इंडिया का केस है वोई केस है सायरस दा ग्रेट के साथ भी हमको जादा सोर्सेज मिलते नहीं इस्पैशली जो इंशेंट परशिया के केस में हम परशिया के बारे में इतना इसले जानते हैं Greeks ने उनके बारे में लिखा था अच्छा, उनकी जो अपनी खुद की लिखी हिस्ट्री हमारे पास यादा है नि उनके पार एक दो inscriptions हैं, उसके थू जानते हैं और जादा तर Greeks के क्योंकि Greeks उनका बहुत पुराना conflict रहा था, तो उन्होंने Greeks के बारे में major sources हमारे वैसे उन्होंने क्या उनका जो religious वो सब था, उसके बारे में जादा जान कर रही हमको है तो ये इसका आंसर दे पाना बहुत मुश्किल है, तो बेसिकली ये पार्सी ही थे एक तरह से कारा सकता है, मतलब जोरेस्ट्रियन वो follow करते थे, और Cyrus the Great के टाइम पे काबूल तक का जो region था, वो हो गया था conquer, और फिर डेरियस असली जो conquest होई थी, वो डेरियस के रेन में होती जो Cyrus का बेटा था, जो इंडिया पे जो conquest होई थी, हाँ, उसने बेसिकली जो आपका ये गानधार तक का region conquer कर लिया था तक्षिला वाला, हाँ, जो इंडिस का western bank है वहाँ तक उसका conquest हो गया था जक्सी इसने maintain करा था उतना ही but beyond that they never came, हाँ, तक्षिला का जो पूरा region है, गानधार का वो करा नहीं था, क्योंकि जब हमको पता लगता है कि जब Alexander आता है ना तो ये टेक्सीला वाला जो reason था यहाँ पर Persians नहीं थे, यहाँ पर एक Indian ruler था जिसका नाम आम भी हम भी जिसको कहते हैं Greek sources उसको ओमफिस-ओमफिस कहते हैं बट ये इन लोगों को कोई resistance नहीं मिली थी इंडिया या उस चलता है, Cyrus the Great के बारे में बोलते हैं कि जो first expedition led करी थी उन्होंने, वो इतनी बुरी तरह से फेल हुई थी कि दो या तीन लोग ही वापिस लोटे थे, मतलब उनको इंडिया में resistance मिला गा? हाँ अफगानिस्तान तक आते आते, और second फिर आपका, ये second में उन्होंने काबूल तक conquer कर पाया थी बट ये resistance किसने गर ये उसका कोई mention नहीं है? आँ, local rulers ही होंगे, लेकिन हमको राजा तक नहीं पता, आपके, जैसे अब Porus-Porus की बात होती है, तो Porus अगर Greek sources mention ही नहीं करते हैं, तो हमको पता ही नहीं रहता कभी कोई Porus था, बट ये भी तो कहते हैं कि Indian sources में भी Alexander के बारे में कुछ mention ही नहीं है, एक हाँ, वह भी बात है, Alexander के बारे में से नहीं नहीं, Porus के बारे में एक है, 6th century, 6th नहीं, 7th century AD का source है, Harsh Charith, Harsh Vardhan आपने सुना होगा, उसकी biography लिखी थी एक एक आदमी ने, तो उसमें एक तरह से mention आता है, लेकिन वो indirect reference है, और वो भी invasion को लेके नहीं है, वो दूसरे sense में reference आता है, तो as such तो हमारे Indian sources से इतना कुछ mention नहीं काते हैं, तो किसने resistance करी, कौन rulers ते कुछ नहीं पता हमको, ओके, तो basically Darius के time पे Taksila तक इन लोगों ने conquer लिया था, तक शिला तक कहना exact कहना मुश्किल है, लेकिन यह हमको पता है कि जैसे जो Darius की आप जो tomb है ना, उसमें उन्होंने, उसने एक sculpture देखने को मिलते हैं, कि कौन-कौन से regions में, मतब कौन-कौन से region में उसका conquer है, तो हर region का एक particular scenic है, उसको depict कर रखा है, तो India के case में दो हैं, एक है Hiddush region का, जो की सिंध होगा, यह speculation है, और एक है गंधार region, गंधार अगर के, तो गंधार region के बात हो रहे हैं, तो मतलब उस level तक का evidence है, कि, यह मतलब Indian evidence नहीं है, यह सारे के सारे आपके non-Indian evidence, और Darius के बाद Zerksis आता है, अहां, Darius के बाद Zerksis आता है, Zerksis ने maintain करा होगा, वो है, यह Zerksis वही वाला Zerksis है, जो 300 में दिखाते हैं, इनका ऐसा क्यों है, कि यह लोग फिर Zerksis के आते-आते, यह वेंट बाक टो ग्रीस and ट्राइंग टो इन्वेड देम, इंस्टेड अफ कमिंग, क्योंकि अगर इंडिया में इते resources थे, तो इन लोगों ने यह क्यों नहीं सोचा कि हम लोग इंडिया को यह और आगे कॉन कर करते हैं, यह लोग वापस वेस्ट वर्ड क्यों चलेगा, इंट्रेस्टिंग कोशन लेकिन मेरे को लगता है जिसे जो आपका जरक्सी से पहले डेरियस के टाइम पर इंवेजन सुरू हो गया था, ग्रीक का, मतब ग्रीक इंवेजन जो था, यह बेसिकली अकैमिनेट एंपायर था इनका, इसको कहते थे तो अकैमिनेट इंवेजन आफ ग्रीस जो थी और डेरियस के पीरिड में शुरू हो गी थी और उसमें आप यह कह सकते हो एक तो जो रीजन था वो वाला, वो ट्रेड के लिए बहुत इंपोर्टन रीजन था उनके लिए और एक तरह से पर्सनल वो भी था कि वहाँ पे एक्सपेंड करना मेरे हिसाब से ज़ादा एजी था क्योंकि जो यह जो रीजन था यह वाला रीजन एक्सपेंशन यहां से उनको resources मिल रहते बराबर-बराबर क्योंकि Herodotus जो है वो mention करता है कि जितनी भी satraps थी Herodotus कौन है? इनका historian है? नई यह Greek historian है उसने book लिखी थी उसका नाम ही histories है तो उसमें वो mention करता है Herodotus कि जितनी भी satraps थी अकैमिनेट एमपायर की तो satraps basically आप provinces को कह सकते है उसमें से सबसे ज़्यादा जो revenue आता था वो आता था इंडियन प्रोविंस से वो nine talents या कितना talents बताता है जो पतानी कितना होता है scholars ने calculate कर रहा है लेकिन मतलब extensive आता था मतलब यह exaggeration नहीं है कि कोई भी historian किसी भी part of the world से हो उन लोगों ने हर जगा यह अपने accounts में mention तो किया हुआ है कि सबसे ज़्यादा profitable colony या सबसे ज़्यादा profitable region जहां से taxes आते हैं वो इंडिया ही रहा है हमेशा throughout वैसे आप देखें यह मतलब कि पुराने समय में agricultural land जितने ज़्यादा होंगे उतने ज़्यादा resource होंगे किसी country में और भारत में तो था ही इतना ज़्यादा resource rich तो रहा ही था तो इसलिए यह था और वो ही फिर Darius के period में Greek invasion शुरू हो गया तो Xerxes ने basically extend करा था और वो फिर personal reasons भी होते हैं कि उसके जो पिता जी नहीं कर पाया वो करके दिखाएगा तो एक वो भी रहता है तो उसका ज़्यादा वो था मेरे साब से कि वो westwards गए आना तो इस तरफ भी जाई यह था क्योंकि Darius के period में इस तरफ conquest हुई थी क्योंकि Darius से पहले जो Cyrus the Great था उस नमस्काबूल वैली तक करा था काबूल वैली के बाद जो सिंध का रीजन है और आपका जो पूरा का पूरा इंडस तक conquest सारी Darius के period में हुई है इसमें एक चीज बड़ी interesting मेरे को लगती है कि let's assume और यह अजम्चम का game है सारा इसमें speculate बिंदास तरीके कर सकते हो क्योंकि ऐसा हुआ ही नहीं तो तुम आराम से speculate कर सकते हो जो तुमारी readings या पढ़ाई क्या नुसार तुमको लगता है कि क्या हुआ होगा अगर instead of Islamic invasions जो हुए हैं over the centuries in India जरक्सीज ने ही अपना पूरा एक्सपैंड कर दिया होता territory throughout India इंडिया की क्या picture होती मान लो कि Islamic invasions ना हो करके Greek ये sorry जो Persian Empire है ये ही पूरा एक्सपैंड कर जाता all over India तो इसके क्या repercussions होते तुमको क्या लगता है मतलब culturally कुछ लगता है कुछ differences होती या prosperous रह रहे होते लोग इंडिया में और convergence नहीं होते या what is your take in this hypothetical situation ने एक तो जैसे जो दोनों conquest का gap है वो लगभग आपका देड़ हजार साल का gap है ओके Persian invasion आपका 400 BC, 500 BC के अरांड हो रहा है और अगर आप Arab invasion सबसे earliest invasion था वो 7th century AD में हुआ है लगभग 1100 साल का फरक है तो 1100 साल से उससे पहले आपके जिसे कुशांस थे Central Asian मैं वो इसी लिए पूछ रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोगों ने पहले भी conquest किये बट culturally उतना impact नहीं आए इंडिया पे वो assimilate ही हो जाते थे तो assimilation वाला जो एक्टर है वो पर्जिंज में भी था मतलब उनकी वैसी आप जैसे जो एक तरह से तो था ही हां क्योंकि अलग अलग लेकिन एक एक सर्टेन मोनोथिस्टिक नेचर भी था जोरेस्टियन एमपार का तो वो भी हमको मतलब देखना चाहिए लेकिन मतलब वो ही है कि कहना बहुत मुश्किल है अगर जैसे कुशान जैसे या फिर उससे पहले जो शक्स सीथियन साय थे उनका कहता प्योरली जैसे जो इंडियन केस था कि अलग अलग तुमारे देवी देवता हैं वैसे उनका भी था वो इरानियन DTs में मानते थे तो उनके लिए कोई मतलब ज़्यादा डिफरेंस नहीं था कि यहाँ पे वो सोचते से जब ग्रीक साते हैं तो वो क्या करते हैं कि अब जो मतुरा रीजन के आसपास को बताते हैं कि यहाँ पे हरेकलीस की वर्षिप तो वो ही है तो बेसिकली यही मतलब कि उनको सिमिलारिटीज दिखते हैं तो आप अड़ाप्ट और मतलब एसिमिलेट करना ज्यादा सान है वहीं पे एक मोनोथिस्टिक फेस्ट के साथ वो करना मुश्किल है तो वो तो रहते हैं बट क्यूंकि इन लोगों ने अगर गांदार तक काफी देर तक अपना क्या कहते हैं उसे वर्चस्व जमा रखा था तो उसमें कुछ रेमिनेंट्स तो दिखते होंगे ना इनके कल्चर के एसिमिलेशन के रेमिनेंट्स हैं पहला रेमिनेंट्ट को ये है कि जो खरोष्ठी स्क्रिप्ट है खरोष्ठी स्क्रिप्ट बेसिकली जो इन्षीं इंटियमें जो यह अभी आपका पीजियद है अशोक सबसे जो अर्ली इंसक्रिप्शन है हमारे पास वो है Incheant India में, मैं इसमें 85 script ने include कर रहा हूँ, तो Incheant India में सबसे earliest inscriptions हैं Ashok की, और Ashok की inscriptions दो script में हैं, एक है ब्रहमी और एक है खरोष्ठी, खरोष्ठी inscriptions जो हैं, वो सारी की सारी आपकी नौर्थ वेस्ट में पाई जाती है, जो पाकिस्तान अकेमिनेड एम्पायर में जो बोली जाती थी, अरामीक नाम था उस script का, जो एक्चुली Nazareth की लैंगविज थी, मतलब वो उस मतलब, Jesus की जो एक्चुल लैंगविज थी, तो अरामीक, script और अरामीक लैंगविज दोनों थी वो, तो अरामीक, यह कौन सा रीजन था, जहां पर यह होता था, अरामीक का, बेसिकली आप यह समझ लिजे कि जो वेस्टर्न अफगानिस्तान से लेके, इधर पूरा का पूरा आप तर्की तक चले लिए, तर्की इसराइल वाला, तर्की इसराइल जो यह पूरा का पूरा, अरामीक का इंफ्लुएंस है, तो बेसिकली आप कह सकते हैं कि अरामीक से निकली है खरोष्टी इंस्क्रिप्शन, तो खरोष्टी इंस्क्रिप्शन निकलने का मतलब यह ही है कि, इस रीजन में अरामीक से इंटरेक्शन था, इंडियन्स का और उन्होंने उसको aramic language, aramic script को adapt करके खरोष्टी के form में convert कर दिया ओके और यह जो खरोष्टी है इसके कुछ remnants हैं आज की modern day Indian languages में नई यह जो है हमारे पास अशोकन inscription में मिलती है और फिर उसके बाद कुशान period तक है जैसे जो इंडो ग्रीक्स आया थे उन्होंने अपने coins में खरोष्टी inscriptions use, खरोष्टी script यूज करी है और कुशान period तक आते आते हैं डिकलाइन हो जाता इस script का, उसके बाद यह script नहीं बज़ती, ठीक है तो एक तो खरोष्टी script है influence देख सकते हैं, और दूसरा हमको पता लगता है जब Alexander आता है न तो Alexander के sources में हमको पताते हैं कि कौन-कौन से जो rulers यहां पे हैं तो उनके कुछ historians का कहना है कि उनके नाम हमको कुछ मिलते हैं कि Persian नेम से similar है यह है, दो बेसिक है और एस सच, फिर एक यह theory है लोगों की, की जो जो script है script लिखना, यह वाला जो पूरा का पूरा है, या फिर coinage, वो सारा का सारा वो Persian influence के तौर पहा है, लेकिन वो debatable हो जाता है, कि उससे पहले Indians coinage यहां पे नहीं था उसके बारे में क्या है कि अगर Persian से पहले coin, बार्टर सिस्टम ही होता था, या बार्टर सिस्टम होता था और आप Vedic sources पढ़ेंगे, तो उसमें हमको पता लगता है कि जैसे जो यह पंजाब की नदियां थी न, तो यहां पे आपने देखा होंगे कि और discovery पहले वो आता है न, गोल्ड वो जो करते हैं यह अलास्का व अलास्का में पानी में जो सोने के वो मिलता है तो गोल्ड़स्ट ऐसा पंजाब की रिवर्स में भी मिलती थी तो गोल्ड़स्ट को बेसिकली छोट-छोटे bags में रखके उसके ingots बनाके उसको use करते थे अब उसको अब लेकिन उसमें डिबेट यह है कि वो as a jewelry use करते थे कि as a coin use करते थे वो कहना मुश्किल है क्योंकि earliest sources में वो mention करते हैं जो term वो term use करी गई है कि मैंने nishk term use होती है तो nishk को बताया कि कि भगवान इंदर ने nishk के वो पहन रखे तो अब nishk के पहन रखे है तो as a jewelry के science में jewelry के sense में use हो रहा है अब क्या पता उसको coinage के term में भी लेकिन coinage वाला major historians मानते हैं कि इस period में नहीं था यह वोई जो 6th century का period है जब महाजन पत वो था उसी समय यह coinage आया अगर jewelry के sense में भी करते हो तो jewelry भी तो काप मलब from the beginning itself it's kind of I mean used as a symbol of financial security ना हा लेकिन फिर वो है ना कि उसमें coinage में आ जाएगा कि आपको monetary coinage में आपके raja को stamp मारेगा फिर उसकी अलग-अलग denominations होंगी तो coinage का एक broader meaning है तो उस sense में use कर रहे हैं या फिर एक valuable item jewelry valuable item उसको आप barter करके वो तो barter sense में हो जाएगा ठीक है तो यह पुरा अपना हमने cover कर लिया जर्क्सीस का period जो एक हद तक आए वो उसके बाद वो वापस अपना चले गए मतलब नहीं मेंटेन तो उनोंने कर रखा था हमको यह बता है जो जर्क्सीस की invasion थी ग्रीक वाली उसमें troops थे इंडियन troops जैसे हिरोडोटस ही है हिरोडोटस बताता है कि जो इंडियन troops है उसकी खास बात क्या है कि वो कब जो cloth पहनते हैं वो ऐसा cloth है जो पेड़ पे उखता है वो basically वो cotton के sense में क्योंकि जैसे जो आप आज का cotton यूज करते हैं वो cotton लेकिन आप जो early मतलब पुराने पेड़ देखोगे cotton के कहीं कहीं पे है जैसे मैंने देखे हैं तो वो उसका बड़ा पेड़ होता है मतलब बड़ा प्लांट होता है कम सकम 6-7 फीट का उसमें फिर cotton निकलता है तो वो उस sense में cotton फिर बताते हैं कि और उनका जो जो ये Indian sources मतलब जो soldiers हैं उनके उनका एक broad bow रहता है बहुत बड़ा सा bow और वो हमारे common reference है वो Alexander जब लड़ता है यहां पे आके तो उसमें उसमें भी description आता है कि जो Indian soldiers थे उनके पास जो धनुष था वो बहुत लंबे size का होता है लंबे size वाले में क्या होता है वो long distance के लिए long distance से ज्यादा long distance तो as such उसमें कुछ नहीं होता है क्योंकि जो यह step के जो लोग थे Central Asia वन उन वो जो जो बहुत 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 करते थे bow वो size का चोटा होता है लेकिन उसकी भी strength और जो मारक्षमता जिसके वो भी काफी अच्छी थी लेकिन वो basically Indians ने जो उनके environment थे उसमें अडॉप्ट कराता है यहाँ पर क्याए हुमिडिटी इतनी ज़्यादा होती है कि जो composite bow है वो बहुत सारी चीजों से बनता है उसमें animals की हड़ी इस्तमाल होती है तो उसमें क्याए कि वो अगर वो humid इलाके में रहेगा तो उसकी strength खतम हो जाती है हमारे यहाँ पर क्याए है कि monsoon season में इतनी बारिश पढ़ रही है तो आपके bamboo जब अच्छा काम कर रहा है तो आप bamboo यूस करोगी क्योंकि इसी sense में आप जिसे जब आप जाएंगे भी यहाँ पर कोई भी museum जाएंगे ना तो आपको composite bow मिल जाएगा देखने के लिए लेकिन जो mughals थे उन्होंने यह realize कर लिया कि यहाँ पर composite bow जादा चलेंगे नी क्योंकि composite bow को बनाना भी बहुत मुश्किल होता है उसकी special technique होती है उसका time जादा होता है यहाँ क्या है कि simple जो bamboo का bow ने आपने बास के वो लाए और simple बन गए तो mughals ने क्या करा यह देखते हुए यहाँ पर metal bow यूज करना शुरू करा था तो mughal के पूरे area में era में अपना metal bow चलते थे metal bow भी यूज करते थे composite भी यूज करते थे लेकिन composite का क्या था कि आप जितना अच्छा और जितने long time तक वो Central Asia में मतलब उसको रख सकते थे वो यहाँ पर ने रख सकते थे क्योंकि humidity यहाँ पर इतनी ज़्यादा है कि कुछ time के बाद वो काम करना खतम हो जाया तो और यह इनकी क्या आप पता रहे थे वो speciality इनके जो इंडियन forces जो जगती हाँ तो यही था कि वो लंबे-लंबे बो यूस करते तो बेसिकली यही वो वाले बो हैं बैंबू के बो हैं और वो cotton पहनते हैं cotton जो थी वो ancient period में इंडिया में पहनी जाती थी ऐसा जो regularly बाकि तो सब वूल पहनते थे Central Asia में वैसे तंड होगी वूल वैसे वो पहनते थे आप Greece में भी वो वूल ही पहनते थे cotton यह specialty यहां की थी तो basically यह कह सकते हैं कि archers है basically इंडिया के archers नहीं archers नहीं लेकिन यह चीज़े distinct थी बाकि और sword और वो सब भी use करते थे लेकिन यह चीज़ ऐसी थी कि जो बाकी सब यूज नहीं करते थे बड़े लंबे लंबे बोज होते थे वो इनके यूज होते थे मतब यह special थे ऐसे वाले बोज अब हम Alexander की बात कर रहे थे बहुत बारी रेफरेंस आया है तो Alexander का era obviously Persian Empire के westward जाने के बात फिर Alexander का conquest of India आते है इसमेर को एक चीज पूचनी थी I don't know if you've seen that video a Christopher Doyle करके है writer काफी पुरानी वीडियो है TED Talk की वीडियो I think उनकी he is essentially giving a talk on Mahabharat and he's trying to kind of give you clues and evidences of Mahabharat actually being an historical fact rather than mythology right तो मला उसका perspective हो था उस पे बुक अगरा लिक्किती but he began that talk very interestingly by quoting like mentioning Alexander की we don't find any archaeological remains at all like archaeological evidence so to speak of Alexander's existence तो कुछ वेटज है उस चीज में मेरे को तो इन लगता है क्योंकि कोईन से लेके आपके इतने सारे sources है हमारे पास उस period के उस period के बाद ही और अलग-अलग languages में है तो Alexander की जो existence पर doubt करना मतलब आप पिछले लगवक कितना Alexander जब से है उसके बारे में इतना लिखा गया इतना लिखा गया तो फिर आप आपने देखियोगी उसमें ये अपना अनु कपूर बोलता है कि यार तू आरिपुत्र है और तेरे में आरियन जीन्स हैं अब आरियन इन्वेजन थेहरी तो फेल हो चुकिया उसमें तो अपन आपन इसमें कोई लॉजिक भी उसको डेट करनेगा बट आज के वेस्टन पं लेकिन अब कितना जनेटिक इंपक्ट पड़ा है पॉपुलेशन में वो तो अब जब स्टडी होगी तब पता चलेगा लेकिन ये तो है कि सोल्जर छोड़ के गया था क्योंकि उसके मतलब आपका एलिक्जेंडर के रिट्रीट हुई है मतलब 6 महीने करीब रहा था हो इसका कॉंक्वेस्ट शुरू हुआ है आपका ग्रीस से उग्रीस से चला है फिर आपका बॉस्फोरस पार करके जो आज का ठर्की चलते चलते ही सब भिखेरता हुआ गया है हर जगा जो मेजर बैटल हुई है वो गॉगमेला में हुई है जिसमें उसने जो पर्जियन एमप इसको एक इंडियन किंग जो की ग्रीक सोर्से में बताया गया है आउमफिस करके है वो आता है वो बोलता है क्या कि आप हमारे टेरिटरी में इन्वेड करो और इन्वेड करने का कारण क्या होता है कि उसकी राइवलरी चल रही है पोरस से तो वो इन्वाइट करता है तो फ क्या उसमें कैसी resistance उसको face होई है, किस ने करी है, Major, तो जैसे हमको पताया गया है कि सबसे पहले तो जो ये Amphis या Ambi था, इसका ये region था, तक्षिला इससमें इसकी राजधानी थी, तो इसके जो western boundary थी, वो थी, Ambi was a Hindu king, अब Hindu, उसके religion के बारे में तो कुछ नहीं का, लेकिन Indian king था, और पर्जिन नहीं था, क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ, क्योंकि Persians तब तक जा चुके थे, तो वापस अगर वहाँ पे तक्षिला में किसी का kingdom होगा, तो most likely वो एक Indian king ही होगा, तो आपको कहेंगे कि आप रूल करो, हमको एक, पहले ये मान लो कि हम आपके ओर लॉड हैं, और हमको ट्रिब्यूट भेजा करो, तो इनका ये था, मतलब उस मामले में बहुत centralized rule नहीं था, तो आम भी एक independent ruler था, इतना clear है, और independent ruler था, तो फिर western, जो boundary थी इसकी जो वो था, इंडस river, और जो eastern boundary थी वो थी जहलम, तो जहलम का जो रीजन था, ये जो दो नदिया हैं, इसके बीच का, इस्टर वोस जहलम एंडस, वेस्टर वोस इंडस, जो पांच नदी है, तो पांच नदी ऐसे शुरू होती है, जहलम, जहलम के बाद आती है, रावी, रावी के बाद, नहीं, चिनाप, चिनाप के बाद रावी, रावी के बाद फिर आपकी, सत्लज या बियास, ये सत्लज, नहीं बियास आती है, बियास के बाद सत्लज आती है, तो यह है फिर उसके बाद आमभी में तो लड़ाई होती नहीं है तो जहलम जो है जहलम के बाद शुरू होती है territory Poros की ओके हाँ और जो जहलम नदी पे जो famous battle होती है Poros के साथ उसको कहते है battle of Hidaspas Hidaspas जो है वो जहलम का नाम है Greek Greek में जहलम को Hidaspas कहते है जिसे Indus है Indus basically आपका Greek name है हिंदी में तो सिंदू कहते थे तो जहलम नदी पे असले अड़ाई होती है Poros के साथ और Poros की जो territory है वो जहलम से लेके चेनाब के बीच में तो पहले अंबी से हुआ हुआ है कुछ तो अंबी तो अंबी ने तो इन्वाइट करा था और अंबी जाता है और अंबी की जो forces है वो फिर Alexander को जॉइन कर लेती है और फिर उसके बाद Alexander की जो first battle major battle होती है वो होती है जहलम पे और basically वो battle यह है कि Poros जो है उसको cross करने से रोकना चाह रहा है Alexander को तो यही battle होती है उसमें फिर मतलब Poros की defeat होती है Poros फाइनली accept कर लेता यह Poros का जो time period है is it the same time period as Chanakya? नई चान आप एक तरह से कह सकते हो हाँ क्योंकि अब यह मेरे बात करने तो मेरे दिमाग में वो खंका है कि I think वो चानक्या वाला सीरे लाता था उसमें वो अभी वापस से एक रील हो गएरा आई है उसमें हम देख रहे हैं कि चानक्या सारे किंग्स को बोल रहा है कि Westwards there's a battle that is going to erupt right and we need to be united and all तो वो उस तरीके का चल रहा है लेकिन हमारे sources में कोई कोई कर जैसे तो बेसिकली जब पोरस की जो टेरिटरिया उसको conquer करने के बाद फिर ये जब आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़के एक और लडाई होती है उसको battle of Sangala कहते है Sangala के बाद फिर finally ये जो ब्यास नदी है इसको संस्कृत में कहते है विपाशा तो ब्यास नदी पे जाके जो ग्रीक sources का ये कहना है कि अलिक्जेंडर चाता था और आगे बढ़े लेकिन जो वहाँ के soldiers थे अलिक्जेंडर के वो बहुत ठकार गए थे इतना लड़ लड़के उन्होंने कहा कि भी आपने बहुत जीत लिया वापिस चलो एक तरह से म्यूटिनी हो गई थी तो अलिक्जेंडर को फिर वापिस मुडना पड़ा और वापिस भी वो उस मतलब रूट से नहीं जाता जिससे वो आया था वो रूट लेता है आपका मतलब व्यास से वो साउथ साउथ वेस्ट जाता है साउथ वेस्ट बिसिकली मुलतान से होते होते नीचे बलोचिस्तान के रास्ते फिर ऐसे तो कंक्लूजन कैसे निकलेगा इस चीज़ का कि मतलब उसने पोरस को तो हराया वो क्लेर है उसमें कोई there's no other argument around अगर आप पे बोल रहें कि तो वो नहीं हा हमारे पास फिर दूसरा हम यह देखते है कि जो पोरस की टेरिटरी है वेस्ट में जहलम है और राइट में चिनाब है उसके बीच है लेकिन एलिक्जन्डर क्या करता है चिनाब के आगे रावी रावी क्रॉस करके बयास, बयास के बैंक पे जाके वो मुड़ता है, तो पोरस की टेरिटरी तो बहुत पीछे रहेगी ना आपकी, तो अगर आप, अगर माली जे पोरस हरा देता, तो एरिक्जेंडर का होना चाहिए था कि जहलम से सुरू होते है पोरस की टेरिटरी, ऐसा नहीं हो, जहलम के और, आगे गया है वोुचे तो फिर उसके बाद में क्या होता है, यो पोरस के अंडर देता है, और फिर वेश्ट में अपने ग्रीक सोर्स को मारता नहीं है? नहीं वो फेमस ये लाइन ग्रीक सोर्स में आता है जैसे जब हार गया है पोरस अब पहली मीटिंग होती है लड़ाई के बाद एलिक्जेंडर और पोरस में तो एलिक्जेंडर पोरस से पूछता है कि मैं मतलब कैसे ट्रीट करूं तुम्हें तो पोरस रिपलाई करता है कि ज ना ओवरलोड मान लो और तुम्हारी टेरिट्रिय है वो मैं मतलब उसमें जैसे रूल कर रहे थे वैसे रूल करो मतलब मैं तुमको राजय से हटाऊंगा नी तो यह है लेकिन फिर उसके बाद हम देखते हैं ऐलिक्जेंडर के बाद यह जो वेस्टन इंडिया का रीजन है न आरेंजमेंट ओए था वो लड़ाई के कारण हुआथा यह नहीं पता तो वह बहन्वाल आरेंजमेंट इसके साथ वह था cops के साथ मैं अच्छा वो मेरे को लगा अजन्यूश्णड बट एक्चूली वो चंदरगॉप्त मौर्य के साथ और जब चंदरगॉप्त मौर्यै क है लेना हाँ यह मिथ है यह बड़ मिथ है इसमें मतलब कोई सोर्स ऐसा है हलीना है बड़ यह मिथ कहीं से तो आई होगी ना ऐसा मिथ जो है वो एक जितने भी देखिए आपके जो मेजर हिस्टोरियन है इंशन इंडिया के आरसी मजुंदार आरके मुकरजी नीलेकंट सास्त कोई भी इस थेोरी को नहीं मानता क्योंकि मतलब वो यह मतलब क्योंकि सोर्सेज में कोई हलीना का कोई जिकर नहीं आता हमको यह तक नहीं पता कि वो बैटल हुई का थी अगर कोई हुई भी थी जो ग्रीक सोर्सेज हैं इंडियन सोर्सेज कोई मेंशन नहीं करते से लुकस अब वो marriage relation किसके बीच था ये कहना मुश्किल है, जैसे एक French scholar थे जिन्होंने पहली बार ये theory दी थी, बड़ अगर वो इतना irrelevant होता तो वो mention ही नहीं करते ना, कुछ तो relevancy होगी, नहीं, relevancy है, लेकिन relevance आप जब ये claim कर रहे हैं कि उसने अपनी बहन, मतलब ये बेटी की है कि एक marriage arrangement हुआ था, किसके बीच हुआ है ये सब नहीं, क्या पता भई कोई दूसरा हो, एक scholar है, उनका कहना है कि ये basically arrangement था जो उस region के Greeks और Indians थे, उनमें intermarriage हो सके, क्योंकि Indians जो थे वो भाई, जो Greeks थे उनको मलेच मानते थे, Indians, Greeks को मलेच, हाँ, basically Indian उस टाइम पे कोई भी outsider मलेच मानते तो वो marriage relations हो नहीं सकते थे, इस जो treaty के वज़ाए वो legalize कर गिया था उस marriage को, ऐसा उनका मानते है, रिचार्ड स्टोनमें लां का, मिंगल और मैरी इस पीपल, उनका ये interpretation है, तो लेकिन ये जो Helena वाला है, ये किसी भी सोर्स में, Helena को मेंशन नहीं हो, Troy, है वो Helene of Troy, जो है ना, वो famous battle आपने में देखियोगी, उसको Helena Helena बना के वो कर दिया है, बट वो है, वो वाली थी, जिसके चकर में लड़ाई हुई थी, हाँ, Troy का तो अलग history है, लेकिन यहाँ पर कुछ वो नहीं है, mention ऐसा, तो मतलब myth, modern myth है, उस पर serial बन रहा है, तो Alexander फिर अपना, ब्यास अचलुच से आगया आके मुड़ गया वो वापस, ब्यास तक ब्यास से फिर वापस जाते हैं, तो यह का करते हैं, जो इंडस जिस, मतलब downward flow हो रही है, तो उसे इंडस के सीधी सीधे जाते हुए, फिर यह westward मुड़ते हैं, बलोचिस्तान, मकरान की तरफ जाते हैं फिर ये फाइनली बैबिलोन में जाके इनकी डेथ हो जाती है बैबिलोन में बिमार पड़ता है रही बिमार वो और जादा शराब पिर लेती है मतलब ये है मतलब पॉइजनिंग से ही मारा है नहीं पॉइजनिंग वो वाइन की पॉइजनिंग हो सकती है मतलब दो interpretation है मतलब कुछ सो scholars का कहना है कि इसके generals ने इसको wine दे दी मतलब शरम वो दे दी थी क्योंकि इसका मानना था कि अब ये एफरीका में जाके conquest करेगा कि मतलब अभी भी शांतनी बैठने वाला कुछ का है कि जादा शराब पी ली थी उसके कारण मर गया और उसके बाद से वो decline पर ही गया उसका empire सारा उसके बाद तो खतम हो गया था empire एकदम से क्योंकि उसके बाद क्या हुआ कि जो जितने generals थे वो आपस में लड़ना शुरू हो गया था तो जो eastern territory थी वो आई थी Salucas Nicator के पास Salucas Nicator की जो eastern territory थी उसी के साथ फिर ये चंदरगुप्त का conflict हुआ battle हुई exactly clear नहीं है battle हुई थी भी नहीं हुई थी लेकिन इतना पता है कि arrangement हुआ था कुछ और फिर उस arrangement का नतीजा ये था कि चंदरगुप्त मौरे की जो पहले territory industry थी वो अब westward extend होके अफगानिस्तान का बहुच major chunk जो था वो चंदरगुप्त मौरे के पास आ गया था और चंदरगुप्त मौरे ने Salucas Nicator को Greek sources की माने तो 500 elephants दिये थे इस पे मेरे को बात करनी है ठीक है मेरे को नहीं पता कितनी relevancy है इस चीज में बट इंडिया में जितनी भी आर्मी वगयरा हुआ करती थी इन में क्या घोडे नहीं होते थे या बहुत limited होते थे क्योंकि एक argument है जिसमें कहते हैं कि यार इंडिया में इतने घोडे हुआ ही नहीं करते थे यह लोग सब मंगोल वगयरा आए हैं वो लोग अपने घोडे लेके आएं इनके पास घोडे होते थे इनके पास छोटे हाइट के घोडे होते थे यह क्या घोडों का इस पीरेट की हम बात कर रहे हैं उस समे थे प्रॉपर घोडे थे हाँ क्योंकि आपको जो उस समय के टेक्स्ट्स हैं उस में मिल जाएंगे और फिर उसके बाद आपका जो स्कल्प्चर्स है जैसे सांची है सांची में आप जाओगे महाँ पे घोडे और रथवत का डिस्क्रिप्शिम मतलब मेंचन है इंडियन आर्मी में रथ में बताते हैं कि उसमें च्छे लोग थे एक रथ में च्छे लोग आते हैं च्छे लोग वो रखते हैं मतलब पोरस के आर्मी में होते थे एक जो था वो ड्राइवर था फिर एक ड्राइवर के साथ बो वाला था फिर बाकी जो चार थे वो spears रहते थे उसके पास तो मतब अच्छा description है तो इनके पास होते थे लेकिन हाँ यह सही था कि major जो यहाँ पर क्लाइमेट ऐसा था कि यहाँ पर horse breeding नहीं हो पाई तो इसलिए जो start early period से ही import करते थे लो घोड़े major major जो था वो import के थुरू आते थे आपका जो कामबोज जो है जो महाजनपत थे बात के sources में बताया जाता है कि वो famous इसलिए थे कि वहाँ पर उस territory में घोड़े होते थे वो basically जो आपका जो ठंड़ अगर Central Asia में चले जो अधे जेकिस्तान ते जेकिस्तान का इलाका है bulk का रीजन है वो तो प्राइम location है वहाँ पर horse breeding की तो वहाँ से तो starting से उत्तर कुरू जिसे कहते हैं उत्तर कुरू लिटरली मतलब वो mention कर रखा है कि वहाँ गोड़े बहुत अच्छे होते हैं तो वो इंपोर्ट उनका फिर घोड़े नहीं आ पाएंगे उनके हाँ तो यह जो आपका point है यह जैसे जो डेली सल्तनत थी एक scholar है William Digby नाम है Simon Digby उन्होंने एक book लिखी है तो उस पे उनका major argument है कि डेली सल्तनत जो थी वो उसकी military superiority का main region यह था कि इसने जो horse trade routes थे जिससे horses की supply होती थी उस पे इनकी monopoly थी तो उसके कारण क्या थे जितने घोड़े आते थे वो इनके लिए यह आते थे बाकी जो Indian kingdoms थी यह पैदल लड़ते थे मतलब आपके पास कम जिसे जो यह Vijay Nagar empire है उनके घोड़े आते थे वो sea route के थुरू आते थे और sea route में Marco Polo जो है जब यह आया था तो वो बताता है कि इतनी बुरी मतलब sea route के थुरू आ रहे है उस time पे जो आते आते आदे खतम हो जाते थे फिर यहाँ पे क्या था कि उनकी जो diet होती थी जो traders होते थे major जो resource drainage का वो है कारण घोड़े होना मतलब घोड़े और वो इसलिए था कि यह जो Delhi Sultanate के जो rulers थे इनोंने जो major routes था जहां से supply होती थी उसको block कर रखा था तो वैसा वहाँ पे भी होता होगा लेकिन उस समय क्या तो को इतनी major बड़ी kingdom नहीं थी जिसने block कर रखा था चोटी चोटी kingdom थी तो उसमें कहाए कि एक तरफ से route नहीं आ रहा तो दूसरी तरफ से आ जाती और दूसरा कहाए कि फिर आपको block करने से आपी का नुकसान होगा क्योंकि अगर आप allow कर रहे हो तो महाँ से आप tax जो traders आ रहे हैं आपकी territory से जा रहे हैं उनसे आप हिंदी में कहते हैं चुंगी जो poll tax जिसे कहते हैं तो उसको आप ले सकते हैं तो आपी का फायदा होगा अगर आप allow करोगे तो आप allow नहीं करोगे तो आपके बगल की जो छोटी kingdom वो लाओ करेगी वो करेगी तो उसको आप टेक्स जादा हो जाएगा तो वो उसमतलब ये तो ठीक है कि मतलब आप कह रहे हो कि उत्तर कुरू वाले एरिया से एक तो हम लोग बहुत emphasis देंगे उत्तर कुरू वाले उसको logic को वहाँ से तो चलो आ गया ठीक है बट ये southern side से मंगाना तो बहुत challenging था ये आते कैसे होंगे इतने सारे गोडे sea route के थू मतलब बड़े बड़े जहाज वो जहाज कितने बड़े होते होंगे एक lot में कितने गोडे आप आते होंगे आप आप 15-20 गोडे 15-20 को गोडे करकर कैसे आ रहे है और वो particular period में आ सकते है तो वो तो रहता ही है sustainable model था नहीं basically sustainable नहीं था और दूसरा कहाए कि बहुत महँगी गोडे होते थे लेकिन उसमें वो भी दिख़् था कि उस समय का जो लड़ाई का पूरा का पूरा focus था वो cavalry dominant था तो इसलिए भी यह अभी जो सिनॉली में जो रथ मिला है सिनॉली में मिला है ना सिनॉली में मिला है उसमें जो रथ मिला है उसका जो पूरा आपने देखा होगा I'm sure pictures वगेरा देखियोंगी whatever you've read so far especially that you've just mentioned कि यह रथ वगेरा भी हुआ करते थे porous वगेरा के उसमें कितना similarity और आपके आपकी speculation क्या है कि यह जो रथ मिला है यह किस time period का होगा मतलब वो ही बोलते है 2000 BC के round का है जब मतलब mature हरपन period exist करता था आप उसमें क्या है कि दो basic वो है arguments या दो basic theories है कुछ scholars का यह मानना है कि यह रथ नहीं मतलब जो गोड़े हैं वो गोड़े नहीं है वो है bell और कुछ का मानना है कि यह गोड़े है उस पर depend करता है अब गोड़े होने की वज़े से क्या है अकर गोड़े वो होंगे तो scholars का यह मानना है जो R.A.N. migration theory को मानते है कि जो major horses जो थे पहली बार इंटोड्यूस हुए थे एक significant उसमें वो Aryans जब मतलब इस region माइग्रेट होना शुरू है तो वो गोड़े लेका है थे अब यहां पर गोड़े होते हैं तो वो फिर थियोरी जो है उसमें वो डेल हो जाएगा नहीं फेल नहीं मतलब एक major जो वो है उसमें problem आ जाएगी और अगर गोड़े नहीं हुए तो रिटेन मतलब वो मिलेगा तो उस पर वो चल रहा है अभी तो Aryan Invasion को support करने वाले कह रहे हैं कि यह गोड़ों वाला ही रत है basically नहीं वो कह रहे हैं कि बैल है अचा यह बैल है अचा क्योंकि यह उससे भी पीछे जा कि अब उसमें दिक्कत क्या है नहीं कि सनौली पे जो हुआ है सब कुछ अभी कोई extensive paper ASI कोई हुआ नहीं वो वर्क कर रहे हैं उसमें जो अब दूसरी दिक्कत क्या है कि अभी हमारे यहां पे इतने सारा जो region है पूरा कबूर आपका हर्याना पंजाब उसमें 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 अगे चलके बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो आपको revise करनी पड़ेंगे जैसे मैं example देता हूं कि 1920 और 19 से पहले अगर आप history books पढ़ रहे होते हैं तो उसमें हडपा civilization कोई हडपा city मोहन जोड़ो इसका कोई mention नहीं तो तो just discovery के बाद 1990 में पूरी की पूरी history बदल गी आपकी कि आपको पता चला कि अच्छा भई यहां पे भी कुछ civilization थी तो वैसे ही क्या पता है तो यहां पता है कि हां मतलब तुम जो बोलता है हमारी अपनी भी history है जो हमको ही नी पताती तो तुम को क्या बता होगी उससे पहले जैसे जो अशो के बारे में कोई नी जानता था चंदरगुप्त के बारे में पता नी था संडरो कोटस चंदरगुप्त पाटली पुत्र लोग भूल गए थे कि पाटली पुत्र कोई city हुआ करती थी इतनी मेजर ब्रामी खरोश्टी पढ़नी भूल गए थे लोग तो वो सब तो मतलब यह सब जब आपके ब्रिशर्स आये तो उसके बाद उन्होंने यह सब हमको जानने को मिला उनके थुरू तो वैसी आगे चल कि अब भई history अब जितना हम पढ़ रहे हैं जरूरी नहीं हो पचास साल में बहुत सारे changes हो सकते हो उसमें जैसे अब हम जैसे बात कर रहे थे कि Indian sources कुछ कुछ कहते ही नहीं है कि Alexander आया क्या पता कोई किसी library में आके manuscript ऐसी हो जिसमें ये सब चीज़े mention कर रखी हो तो अब वो जब मिलेगी तो बहुत सारी चीज़ें उसमें बदल जाएं क्योंकि अभी कहा है कि हम speculate कर रहे हैं और speculate भी कर रहे हैं बहुत minor evidence है हमारे पास उसके थुरू जितना भी evidence इस पूरे medieval इंडिया को या ancient इंडिया का जितना भी history है जितना evidence written evidence है इस चीज़ को लेगे वो सब तो discover हो चुका होगा ना ऐसा तो नहीं है कि अभी भी नहीं मिला ऐसा भी कोई है हाँ जैसे आप जो अर्थ शास्त्र है 1909 में हमको मिली है पूरी वो नहीं थी तो 1909 में मिली है तो ऐसे बहुत सारे plays हो सकते हैं कि जो हमको पता है कभी exist करते होंगे वो आप जाके discover हो कुछ ऐसी manuscripts जो कि भई उस समय के political events के बारे में बताती हो जो हमको पता नहीं कभी बहुत सारी चीजह है हमको नहीं पता चल सकती है तो Indian history तो क्या है कि ancient Indian history खास कर तो उसमें बहुत gaps है और वो gaps धिरे-धिरे भरेंगे उसमें क्या है बहुत सारी फिर हमारी ancient Indian history की जो understanding है वो बदलेगी ये तो पक्का है तो अभी जो हम कह रहे हैं जिसमें हम Mongols के Conquest की बात करते हैं Mongols ने पूरा अपना Japan साइड हो, Eastward पूरा गए हैं West में अपना पूरा यॉरप तक भी I think cover किया ही यह उनोंने राइट और इस तिल नहीं है हंगरी तक almost touching यॉरप तो उसना तो but इंडिया में क्या सीन है मतलब जो चंगेज खान वाला जो generation है और जो उसका Conquest था, उसमें इंडिया में उसने क्यों इतना interest नहीं दिखाया what is the reason for that उसमें उसका main कारण यह था कि जो उस समय तक चंगेज खान का जो major rivals थे वो थे Khwarizmian Empire, Khwarizmian Empire basically परजिया और Central Asia का एक ruler था तो वो चंगेज खान के लिए major वो था, उसमें एक interesting वो आती है वहाँ का जो prince था जलाल उद्दीन नाम था उसका, वो cross करके आता है इंडिया में, इंडिया स्क्रोस करके तो उस समय यहाँ पे इलतात्मिश रूल कर रहा था, तो इलतात्मिश तो वो फिर इलतातमिश बहुत tactfully उसको कहता है, मना कर देता है लेकिन raid होती है, चंगेज खान के period में raid होती है, लेकिन वो पंजाब तक ही सीमित रहती है अलाउद्दीन के period तक आते आते हैं, यहाँ पे यह किली है इलाका यहाँ तक डेली के आउट्सकर्ट में मंगोल आर्मी आई थी डेली के आउट्सकर्ट तक आई थी मतलब मंगोल आर्मी बैटल ऑफ किली कहते है उसमें मेजर डिफीट हुई थी मंगोल यह कौन सा time period है, अलाउद्दीन खिलजी का period 13 century के रहाँ, 13 hundreds के starting का, तो यह है तो यह period था जिसमें मंगोल आर्मी आई थी लेकिन तब तक जो था, मतलब जो जैसी उस समय थी चंगेज खान के उस समय वैसी थी नहीं और दूसरा कारण यह था कि यहाँ का जो climate था ना, मंगोल के जो घोड़े थे वो बेसिकली आपके चोटे हाइट पर fodder पे चलते थे, मतलब वो घास वो खाते थे, वो आप fodder के थ्रून को sustain नहीं कर सकते थे, तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपको गर्मियों में घास वास कहां मिलेगी तो वो sustain यहाँ मतलब उनके घोड़े, और दूसरी बात है कि उनको climate यहाँ का suit नहीं करता था, मंगोस का अब जून जुलाइ की गर्मी में यहाँ पे कोई आ जाए तो, क्योंकि इसलिए देखा जाता है कि जो ancient India में जो campaign का season था, वो शुरू होता था यह आपका October में विजय दश्मी के बाद से campaign का strictly season था कि campaign का विजय दश्मी जैसे जो Marathas थे उनका एक tradition होता था सीमो लंगन कहते थे उसको अपनी सीमा को लांगना तो basically जो campaign होती थी अच्छा मतलब यह within इंडिया भी होता था यह आपस में लड़ते थे आपस में भी लड़ने के लिए भी और foreign invasions भी अगर हो रही हैं तो वो भी सर्दियों के दिनों में परिफर करते हैं अगर आप जुलाई में आपने invade करना शुरू करते हैं अभी road में कितनी बुरी हालत हो जाती जब बरसात पड़ती है उस ताइम पे जब road नहीं रहा होती है बरसात में इतनी बरसात होती है कि आप roots बचे ही नहीं रहते तो कहां पे आप travel करते हैं वसा वसा करके term है उसके लिए कि यह तीन महीने का पीरियड है जहां पे हो आप वहीं पे बढ़े है लेकिन और वैसे उनके लिए था कि और एसे और एंड होता था होली तक तो यह प्राइम सीजन है आपका थंड हो रखिया है मार्श करो अच्छ इसलिए जब आप मेजर बैटल्स देखोगे वह इसी पीरिड में होगी है सारी की सारी जैसे आपका थर्ड बैटल ऑफ पानी पर थंड में होई थी जबाइम सारी यह जो स्ल्स्ट्रिस का थाइम होता है अबडाली वाली अबडाली वाली थेरा जोड़ जन्वरी की थी तो वह है हर जबाइम ठीक यह तउसे नद संद पर टोन फिर चोन्वरसेशन विद जैवर्धन शे ट्यून फून फून वाल फून